Students, welcome to the class. Plant ecology unit जो हमने स्टार्ट करी थी, ऑलरेडी बहुत सारे लेक्चर्स हमने कवर किए हैं और आज के इस लेक्चर में हम succession स्टार्ट करेंगे। और ecological succession क्योंकि एक बहुत ही वास्ट टॉपिक है, बड़ा टॉपिक है, तो इसमें टू टू थ्री लेक्चर्स लगेंगे। सो डिटेल में इसको मैं एक्सप्लेन करूँगी कि किस तरीके से आपको succession पढ़ना है, एक्चुअल में succession होता क्या है, कैसे notes आपको इसके लिए चाहिए। notes में मैंने यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए हुए हैं। सो स्टेप बाय स्टेप हम देखेंगे, टू थ्री लेक्चर्स में कंप्लीट हो जाएगा कि succession है क्या। अपने आप में बहुत बड़ा प्रोसेस है, सो ऑब्वियस सी बात है कि उसको पढ़ने में भी टाइम लगेगा। सो बेसिक्स पढ़ते हैं आज अभी कॉन्सेप्ट की एक्चुअल में succession होता क्या है, ठीक है। जैसे एक जगह है, एक एरिया है, वहाँ पर एक Community रह रही है सपोज, ठीक है। एक एरिया है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ जो है लोग रह रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ Community रह रही है, इसके बाद क्या होता है कि कुछ बाहर से स्पीशीज आती हैं और वहाँ पर आके कॉलोनाइज करने लगती हैं। यहाँ, यहाँ का एरिया था, यहाँ की जो स्पीशीज आई वो यहाँ पर आने लगी और इस, इस जगह को कॉलोनाइज करने लगी, यहाँ पर अपना नंबर इंक्रीज करने लगी। तो क्या हुआ, यहाँ की Population फिर इन, यहाँ की Population कम हो गई, डिक्लाइन हो गई। तो ये होता है एक्चुअल में succession, जहाँ पर क्या होता है स्पीशीज की जो कॉम्पोजिशन होती है वो चेंज हो जाती है, ठीक है। क्या हुआ इस प्रोसेस में, ड्यूरिंग द succession क्या हुआ, कुछ स्पीशीज, कुछ स्पीशीज बाहर से आके एक एरिया को कॉलोनाइज करती हैं। उसके बाद इन स्पीशीज की Population इंक्रीज होने लगती है और जो पहले वहाँ पर स्पीशीज रह रही थी, population of the other species, वो डिक्लाइन करने लगती है, या कभी-कभी तो हो जाता है कि डिसअपियर हो गई, ठीक है। तो इसके बाद क्या होता है, इसको हम बोलते हैं कि ये जो चेंजेस हो रहे हैं, ये चेंजेस जो हो रहे हैं एक स्पीशीज की कॉम्पोजिशन में, ये ग्रेजुअल और प्रेडिक्टेबल चेंजेस हैं स्पीशीज की Population में। और इन्हीं चेंजेस को हमने कलेक्टिवली बोला है, ये कोई एक चेंज नहीं है। अभी हम वास्ट में पढ़ेंगे इसको कि कितने सारे स्टेप्स होते हैं इसमें कि एक Community जो दूसरी Community में चेंज हो जा रही है, बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, किस तरीके से होती है, बीच में डायरेक्टली भी नहीं ऐसे चेंज होती कि एक Community थी अब वहाँ पर दूसरे Population आई तो वो दूसरी Community बन गई। सीरीज ऑफ चेंजेस होता है, एक के बाद एक, एक के बाद एक चेंजेस होते हैं, उसके बाद एक फाइनल Community बनती है। तो डिटेल में पढ़ेंगे। तो हम फिलहाल के लिए ये पढ़ रहे हैं कि ये जो succession है ये ग्रेजुअल चेंज है, प्रिडिक्टेबल चेंज होता है स्पीशीज की कॉम्पोजिशन में, और इसी सारे चेंजेस को मिला के हम बोलते हैं कि वो एक succession हुआ है, एक Community में चेंज हुआ है, ठीक है।
Succession को हम बोलते हैं, मैंने बताया ना सीरीज ऑफ चेंजेस, बहुत सारे चेंजेस होते हैं, एक चेंज नहीं होता, सीरीज ऑफ प्रोग्रेसिव चेंजेस। किसमें चेंजेस आ रहे हैं? एक Ecological Community की कॉम्पोजिशन में चेंज आ रहा है, वहाँ पर जो Community स्पीशीज प्रेजेंट है उसमें चेंज आ रहा है, ठीक है। ये जब चेंजेस आते रहते हैं तो फाइनली एक Community जो हमारे पास थी वो कन्वर्ट हो जाती है, दूसरी एक Community बनाती है, एक ऐसी Community बनाती है लास्ट तक जो स्टेबल होती है एनवायरनमेंट में, जो एनवायरनमेंट के साथ इक्विलिब्रियम मेंटेन करके रहती है। मतलब कि अगर आप सिंपल भाषा में बोलें तो succession क्या है? जब वन Community of plants और एनिमल्स किसी दूसरी Community को रिप्लेस कर देती हैं, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, लास्ट में बनती है एक Climax Community. एक Community आई, उसने दूसरी Community को रिप्लेस कर दिया और फाइनली succession में क्या बनता है, Climax Community बनती है, जो फाइनल बनता है succession के बाद। Climax Community क्या है? एक ऐसी Community होती है जो कि स्टेबल होती है, स्टेबल होती है Ecosystem के अंदर। और ये Climax Community में क्या होता है, हमने क्यों इसको स्टेबल बोला, क्योंकि जो प्लांट्स थे, जो एनिमल्स थे, ये आपस में भी बैलेंस बनाकर रखते हैं और एनवायरनमेंट के साथ भी बैलेंस बनाकर रखते हैं। इसीलिए हम बोलते हैं कि ये जो Climax Community है, it is in equilibrium with environment. Clear है आपको? तो यहाँ पर मैं ऐसा समझ रही हूँ कि आपको succession और Climax Community ये पार्ट आपका क्लियर हो गया होगा कि what is succession, कि कुछ चेंजेस हो रहे हैं जिसमें एक Community फिर दूसरी Community में चेंज हो जा रही है, यानी कि Community की कॉम्पोजिशन चेंज हो गई है, स्पीशीज कॉम्पोजिशन चेंज हो गई है। ये चेंज कोई एक चुटकी का चेंज नहीं है, सीरीज ऑफ चेंजेस है और प्रोग्रेसिव चेंज है, प्रेडिक्टेबल चेंज है। बन क्या रहा है इस चेंज होने के बाद, जो फाइनल Community बन रही है उसको Climax Community बोलते हैं। क्यों बोलते हैं Climax Community? क्योंकि वो एनवायरनमेंट के साथ बैलेंस बनाकर रखती है। Climax Community कोई एक मिनट में नहीं बन जाती या कोई तुरंत नहीं बन जाती, इससे पहले बहुत सारी अदर कम्युनिटीज बनती हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे अभी, ठीक है। ये देखिए, ये आ गया Types of Ecological Communities. ऐसा नहीं है कि एक Community में succession हो रहा है तो सीधे Climax Community बनेगी, सीधे ऐसी Community बनेगी जो Ecosystem के साथ बैलेंस बनाकर रखेगी, ऐसा नहीं होता। सबसे पहले बनती है Pioneer Community. जब भी succession होगा पहली Community बनेगी Pioneer Community, उसके बाद आएँगी Transitional Community. Transitional Community कितनी भी हो सकती हैं, वन टू थ्री और फोर। उसके बाद आएगी Climax Community फाइनली। समझ में आ गया? Pioneer Community कौन सी होती है? देखो, कोई भी बेयर एरिया, बेयर एरिया मतलब खाली जगह, आप कह सकते हो बंजर जगह, ठीक है। उस जगह पे पहले कभी कुछ नहीं हुआ, तो जो पहली Biotic Community वहाँ पर डेवलप होगी उस Community का बोलते हैं, उस Community का नाम होता है Pioneer Community. उस Community को बोलते हैं Pioneer Community. जो ऐसी Community जो बेयर एरिया पे, बंजर जमीन पे पहली बार हुई है। आपने सुना होगा रॉक्स पे, चट्टान पे सबसे पहले क्या होता है, लाइकन्स ग्रो करते हैं। तो जो लाइकन्स की Population है वो आगे जाके जो वहाँ पर Community फॉर्म करेगी उसको हम बोलेंगे it is a Pioneer Community, क्योंकि लाइकन से पहले यहाँ पर कभी कोई स्पीशीज नहीं आई, कभी कोई Biotic Community यहाँ पर सर्वाइव नहीं करी है पहले। ये एक रॉक के ऊपर सबसे पहली स्पीशीज ग्रो करी है लाइकन्स की, तो ये है Pioneer Community, ठीक है। सिमिलरली पॉन्ड्स की अगर बात करें, एक्वेटिक कंडीशंस में सबसे पहले फाइटोप्लैंक्टन्स, जू प्लैंक्टन्स आते हैं, तो वो पहली Community होती है, इसलिए बोलते हैं कि वो Pioneer Community है, ठीक है। इसके बाद आती है क्या, Transitional communities आती हैं या सीरल कम्युनिटीज भी बोलते हैं इनको, ठीक है। अब Pioneer Community बन गई, Pioneer Community के बाद क्या होता है, orderly sequence of series of plant communities, मतलब एक के बाद एक प्लांट कम्युनिटीज बनती हैं, सीरीज बनती है एक पूरी उनकी, समझ लीजिए। तो हर एक ट्रांजिशन उस Community को बोलते हैं हम Transitional Community. जैसे होता है ना ट्रांजिशन स्टेट होती है, मतलब फर्स्ट से अगर वन से टू में कन्वर्ट हो रहा है तो बीच में एक ट्रांजिशन स्टेट आएगी, केमिस्ट्री में भी हम लोग पढ़ते हैं। तो वही सीन है, मतलब एक Pioneer Community थी, अब उसको क्लाइमेक्स, Climax Community बनना है, तो बीच में जो स्टेजेस आएँगी, बीच में जो कम्युनिटीज फॉर्म होंगी, उनको बोलेंगे Transitional Community. जैसे कि लाइकन्स बन गए रॉक्स पे, अब आप खुद सोचिए लाइकन्स बन गए, उसके बाद क्या डायरेक्ट ट्रीज बन जाएँगे, डायरेक्ट फॉरेस्ट बन जाएगा जो Climax Community है, जो Ecosystem के साथ बैलेंस में रहेगा? नो, डायरेक्ट ट्रीज और फॉरेस्ट थोड़ी बनेंगे, बीच में आएँगे लाइकन्स के बाद क्या आएगा, ब्रायोफाइट्स आएँगे वहाँ पे, तो ये एक Transitional Community हो गई। हर्ब्स आएँगे, श्रब्स आएँगे। ये किसकी बात कर रही थी मैं, लैंड की ड्राई एरिया की, जहाँ पर succession हो रहा है, यानी कि जीरो शेयर में। और अगर मैं पॉन्ड की बात करूँ एक्वेटिक कंडीशन में, जहाँ पर Pioneer Community में फाइटोप्लैंक्टन्स और जू प्लैंक्टन्स थे, अब उस केस में अब क्या आएँगे Transitional communities, उस केस में आएगा सबमर्ज प्लांट्स, फ्लोटिंग प्लांट्स। समझ में आ गया आपको? तो ये कुछ होती हैं Transitional Community. फाइनली जो लास्ट Community बनती है succession में वो होती है Climax Community. ये स्टेबल Community होती है, इक्विलिब्रियम मेंटेन करती है एनवायरनमेंट के साथ, अपनी बाकी स्पीशीज के साथ, ठीक है। और इसको बोलते हैं हम Climax Community. एग्जाम्पल है फॉरेस्ट, अपने आप में Climax Community है, it is in balance with the environment, ठीक है। दो वर्ड है यहाँ पर, ठीक है, सी सीरल कम्युनिटीज। सीरल community हम किसको बोलते हैं, या सीरल स्टेज हम किसी को किसको बोलते हैं? एक Transitional Community. अगर हम एक Transitional Community को बात कर रहे हैं तो हम उसके लिए एक वर्ड यूज करेंगे सीरल कम्युनिटीज, लेकिन सीरीज जो वर्ड हम यूज करेंगे वो एंटायर सीरीज के लिए। मतलब आप समझिए कि, अ, सपोज succession हो रहा है, ठीक है, पॉइंटर, सपोज succession हो रहा है, यहाँ पर बनी Pioneer community, ठीक है, नंबर वन, नंबर टू कोई Transitional Community बनी, नंबर थ्री कोई और Transitional Community बनी, ठीक है, उसके बाद नंबर फोर कोई और, अब नंबर फाइव पर आके हमारे जो है Climax Community फॉर्म हुई है। तो ये जो कंप्लीट सीरीज ऑफ Community है इसके लिए वर्ड सीरीज यूज किया गया है। और एक एक अगर आप Community की बात करेंगे, मैं नंबर टू की अगर बात करूँ सिर्फ, तो उसको बोलेंगे this is a serial community, this is a serial stage. और वन टू फाइव अगर पूरी सीरीज की बात करेंगे this is a series of succession. समझ में आ गया होगा। अब succession कितना टाइप्स का होता है इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो हम इसके बारे में बात करेंगे कि ये कहाँ से स्टार्ट हो रहा है। जिस हैबिटेट पे ये succession हो रहा है, जहाँ से ये succession स्टार्ट हो रहा है, उसके नेचर के हिसाब से हम कहते हैं या तो इट इज ज़िरार्च मतलब जीरो सीरी, या फिर हाइड्रार्च मतलब हाइड्रोसिर। अब नाम से ही पता लग रहा है ज़िरार्च मीन्स ज़िरार्च कंडीशन जो होती है ड्राई कंडीशन होती है। ड्राई एरिया पे अगर succession होगा, जैसे कि रॉक्स पे होता है तो हम एक वर्ड यूज करते हैं लिथोसेरी। सैंड पे होता है तो हम एक वर्ड यूज करते हैं जैमोसेरी। सेलाइन कंडीशन में हो रहा है तो हम एक वर्ड यूज करेंगे हेलोसेरी। तो ये क्या कंडीशन बता रही है? ये बता रहा है कि succession स्टार्ट कहाँ से हुआ है ना। ड्राई कंडीशन से स्टार्ट हुआ तो हमने एक वर्ड दे दिया जीरो सीरी। और अगर वो succession एक्वेटिक कंडीशन में स्टार्ट होता, पानी वाली जगह पर स्टार्ट होता, तो हम उसको एक वर्ड दे देते हाइड्रोसेरी या फिर हाइड्रार्च succession, ठीक है। ड्राई कंडीशन में ज़िरार्च था, एक्वेटिक कंडीशन में अगर स्टार्ट होगा तो हाइड्रार्च। अब Primary और Secondary succession भी एक वर्ड्स होते हैं, इसके बारे में हालाँकि हम डिटेल में पढ़ते हैं सीधे कि Primary और Secondary succession है क्या। देखो Primary succession क्या होता है, नाम से ही पता लग रहा है प्राइमरी मतलब पहली बार हो रहा है, मतलब बैरन एरिया है, कोई बंजर जमीन है जहाँ पर कभी आज तक कोई वेजिटेशन नहीं हुई, कोई प्लांट कुछ नहीं था वहाँ पर, ना कोई हर्ब ना कोई shrub, never having vegetation of any type, जहाँ पर कभी कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स एग्जिस्ट नहीं करा पहले, नो लिविंग ऑर्गेनिज्म।
तो ऐसी जगह पर अगर succession स्टार्ट होगा तो हम कहेंगे this succession is primary succession. Primary succession क्यों बोला? क्योंकि एक बंजर जमीन पे स्टार्ट हुआ है जहां पर पहले कोई वेजिटेशन नहीं थी, कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं था। सिमिलरली अगर हम secondary succession की बात करें, secondary succession मतलब नाम से पता लग रहा है कि दूसरी बार हो रहा है। इसका मतलब क्या है, ये ऐसे एरिया में स्टार्ट होता है जहां पर पहले कभी स्पीशीज रही होंगी, जहां पर कभी वेजिटेशन होगी, जहां पर कभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स होंगे, लेकिन अब वो क्या है, लॉस्ट हो गए हैं ऑल the living organisms जो वहां पर कभी रहते थे। और अब वहां पे जब सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स लॉस्ट हो गए हैं, वो जगह भी पूरी वीरान हो चुकी है, तो वहां पर दोबारा से जो succession स्टार्ट हो रहा है, दोबारा से जो Community वहां पर फॉर्म होने वाली है एक, तो इस टाइप के जो succession प्रोसेस होता है उसको हम बोलते हैं secondary succession. मतलब ये ऐसी जगह पर हो रहा है जहां पर पहले भी कभी वेजिटेशन या लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे, बट अभी वो किसी रीजन की वजह से वहां से लॉस हो चुके हैं। समझ में आ गया? Primary succession जैसे मैंने बात की कि Primary succession बैरन एरिया पे स्टार्ट होगा जहां पर कभी कोई वेजिटेशन नहीं रही है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि कूल्ड वॉल्केनो लावा, वहां पर कभी कोई ऑर्गेनिजम्स नहीं थे पहले या फिर वेजिटेशन नहीं थी। सैंड ड्यून्स हो गए, newly expose sea, rocks, newly submerged terrestrial habitats, ये कुछ एरियाज हैं एग्जाम्पल्स, ठीक है। ऐसे ही secondary succession के कुछ एग्जाम्पल्स याद कर लीजिए, जैसे कि बर्न फॉरेस्ट, एक जगह जंगल था उसको कट करके कट कर दिया है जंगल को या जला दिया गया है, तो उसी जगह पे फिर कुछ नहीं है और अब दोबारा वहां पर succession होगा तो secondary succession होगा, है ना। या फिर lands that have flooded, suppose एक लैंड है वहां पे पहले प्लांट्स भी थे, एनिमल्स भी थे, एकदम से वहां पर फ्लड आई, सुनामी आई, बहा कर ले गई सब कुछ, अब वो जगह खाली है, दोबारा से वहां पर succession होगा तो वो क्या हो गया, secondary succession हो गया, ठीक है। नेक्स्ट थर्ड पॉइंट देखिए आप, Primary succession में क्या होगा। Primary succession में जब होता है ना, अब भैया पहले वहां पर कभी कोई वेजिटेशन नहीं थी, पहले कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स नहीं थे, तो Pioneer community जो बनेगी, जो पहली Community बनेगी, उसको कितनी जो है मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। It is very difficult for pioneer community to establish there, ठीक है। और secondary community, secondary succession में जब Pioneer community बनेगी, यानी कि पहली Community बनेगी, उसको उतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि वहाँ की Soil ऑलरेडी फर्टाइल होगी, रिसोर्सेज ऑलरेडी वहाँ पर अच्छे से अवेलेबल होंगे, क्योंकि पहले भी वहाँ पर Community रहती थी, बट अब वहाँ पर किसी वजह से नहीं है। तो वहाँ पर जो अब पहली Community बनेगी, Pioneer community, उसको थोड़ा सा ईजी होगा इस्टेब्लिश होने में। Primary succession के लिए एक और पॉइंट देखिए, क्योंकि अब मैंने बोला कि बहुत डिफिकल्ट होता है Pioneer Pioneer community के लिए जो है वहाँ पर इस्टेब्लिश होना, तो इसका मतलब बहुत ही हंड्रेड से लेके थाउजेंड ईयर्स तक लग जाते हैं Soil फर्टाइल करने में उस जगह की, क्योंकि वो बेयर रॉक था, वहाँ पर कोई फर्टिलिटी नहीं थी Soil में, तो आप सोचिए वेजिटेशन कहाँ से ग्रो करेगी। तो फर्टाइल Soil बनाने में ही ईयर्स लग जाते हैं। और आप सोचिए फिर Climax community तो बहुत दूर की बात हो गई, लेकिन secondary succession में अगर हम बात करें तो ऑलरेडी वहाँ पर थोड़ी Soil होती है या सेडिमेंट्स होते हैं, तो succession थोड़ा फास्टर हो जाता है और जो Climax community होती है वो जल्दी रीच हो जाती है, जल्दी फॉर्म हो जाती है, ठीक है।
So this was all about the succession. हमने अच्छे से इजी से इजी लैंग्वेज में मैंने यहाँ पर समझाने की कोशिश की है कि एक्चुअल में succession होता क्या है, ठीक है। Climax succession के बाद क्या बनता है, Climax Community बनती है, वो क्या होती है Climax Community, उसके बाद succession कितने टाइप का हो सकता है, ये कंडीशंस, ये कंडीशंस थी प्राइमरी और सेकेंडरी की। इसके बाद जो हाइड्रार्च और ज़ेरार्च है ना, मतलब जो ड्राई एरिया पे हो रहा है और जो एक्वेटिक कंडीशन में हो रहा है, उसको हम बहुत डिटेल में पढ़ेंगे। अभी उस, उसका लेक्चर भी मैं लूँगी। इनफैक्ट उससे पहले तो अभी मुझे ये लेक्चर लेना है कि, अ, succession जो हो रहा है तो उसमें क्या, कितने स्टेप्स हैं, किस प्रोसेस से हो रहा है, मतलब पहले क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फिर क्या हुआ, फाइनली Climax Community बनी, तो उससे पहले की जो पूरी स्टोरी है वो हम डिस्कस करेंगे, Climax Community कैसे बनी, और उसके बाद मैं हाइड्रार्च और ज़ेरार्च को एक्सप्लेन करूँगी कि हाइड्रोसीरी या जीरोसीरी मतलब, ठीक है, कि वाटर में कैसे हो रहा है succession और लैंड पे कैसे हो रहा है succession. तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक भी है, अगर आप इसको इंटरेस्ट के साथ पढ़ते हैं, अपना concepts को रियली क्लियर करना चाहते हैं साथ के साथ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने रट लिया और एग्जाम में लिख लिया। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है, आप इस, अपने concepts भी साथ में क्लियर करिए और notes तो आपको मिल ही रहे हैं साथ के साथ। सो प्लीज़ लेक्चर्स के साथ जुड़े रहिए और succession का next lecture हम लेंगे जिसमें हम succession के बारे में आगे डिस्कस करेंगे। Thank you so much.